Friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और सुखी होंगे। तो आज आप कुछ ऐसे tips एंड triks लेके आए हैं जो आपकी लाइफ को बहुत आसान बना देंगे और आपके बहुत सारे काम को आसान कर देंगे और इसमें आपका एक भी रुपया खर्च नहीं होने वाला। इतने आसानी tips एंड triks होने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज का फर्स्ट टिप स्टार्ट करते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो आज के फर्स्ट टिप में देखेंगे कि कैसे हम चीज़ों को कैसे ऑर्गेनाइज़ करेंगे और बिना ज़्यादा मेहनत किए। तो फर्स्ट टिप के लिए जैसे कि आपके घर में कोई सा भी ब्रश होगा जिससे आपके कपड़े वॉश करते हैं, वही वाले ब्रश चाहिए। और आपके घर में ढेर सारे कंघे हो जिनको आपको इधर उधर रख देना पड़ता है, उसको ऑर्गेनाइज नहीं कर पाते आप, तो इस तरीके से आप कंघे को इसमें रखिए। आपके पास जितने भी कंघे हो इस तरीके से आप इसमें से सात से आठ कंघे कम से कम एक ब्रश में लगा सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट टिप में देखेंगे कि आप घर में कोई भी चीज़ बना रहे हो तो गैस का फ्लेम बहुत लोग बहुत ज़्यादा हाई कर देते हैं, जो बर्तन के बाहर उसका फ्लेम आने लगता है। तो उससे क्या होता है कि गैस पे बहुत ज़्यादा खर्चा होता है और काम बहुत जल्दी नहीं होता है। तो इतना आप रखिए गैस की ताकि इसका फ्लेम उतना ही रहे, ताकि पेंदी के नीचे ही रहे। तो अगर tips अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें। नेक्स्ट टिप में देखेंगे कि जैसे घर में झाड़ू होता है उसे डायरेक्टली कुछ चीज़ों को साफ़ करते हैं, नहीं साफ़ होता है। घर में कई सारे कोने ऐसे होते हैं जिनको आप ऐसे झाड़ू से डायरेक्ट साफ़ करो नहीं साफ़ होते हैं, झाड़ू नहीं पहुंचता या फिर बहुत सारे रीज़न होते हैं जिनकी सफाई डेली नहीं हो पाती है। तो उसके लिए क्या करना है कि कोई सा भी पुराना आपको सॉक्स लेना है जो भी आप यूज़ नहीं कर रहे हो, पुराना सॉक्स लीजिए और उसको क्या करिए, झाड़ू में पहना दीजिए सॉक्स को। उसके बाद देखिए, उसके बाद आपकी लाइफ कितनी आसान हो जाती है, आपका काम कितना आसान हो जाएगा और झाड़ू में सॉक्स पहनाते ही आपके काम बहुत ज़्यादा आसान होने वाले हैं। तो बस इसी तरीके से उसको पलट करके सॉक्स को आसानी से ईजिली आप पहना सकते हैं इसमें। उसके बाद पहना के क्या करना है, इसको रबड़ बैंड से सिक्योर कर देना, नहीं तो ये गिरेगा। आप फिर कहोगे कि आ, ये बिल्कुल भी हेल्पफुल नहीं है और ट्रिक आपके लिए। इसके लिए एक रबर बैंड लीजिए, आपको किसी भी चीज़ से इसको बांध दीजिए, जैसे भी आपके कंफर्टेबल हो वैसे करिए। आपके पास पुराना झाड़ू हो तो भी ठीक है, नया हो तो भी ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बस मैं एक रबर बैंड से इसको सिक्योर कर दूंगी ताकि ये सरके नहीं, जब भी आप इसका यूज़ करें ये बिल्कुल भी सरके नहीं। तो बस इसको इसी तरीके से रबर बैंड लगा दीजिए। आप चाहे तो डबल टाइम इसको पलट के लगा दीजिए, लेकिन ये बिल्कुल निकलेगा नहीं। अब चलिए मैं लगा के दिखाती हूँ कि जैसे घर के बेड के नीचे होते हैं कुछ कोने ऐसी जगह, इससे पहले क्या करिए, लगाने से पहले ही दो तीन बूंदे कुछ छींटे पानी के डाल लीजिए, ताकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो डस्ट होते हैं, गंदगी होती है, नहीं निकलती है। तो इस तरीके से आप करोगे तो सारे सॉक्स में आ जाएंगे वापस। तो इसी तरीके से कोने में जहाँ आप डेली अच्छे से सफाई नहीं कर पाते हो, इस तरीके से साफ़ करोगे तो आपका बेड भी साफ़ रहेगा, आप बेड के नीचे भी अच्छे से साफ़ सफाई रहेगी, इससे कीड़े मकोड़े घर में नहीं आएंगे। और सफाई रखना बहुत ही कंपलसरी है। तो इसी तरीके से अगर आप रेगुलर बेसिस से साफ़ कर रहे हो तो आपका घर भी साफ़ रहेगा और आपकी लाइफ भी आसान होगी। तो देखिए कितनी सारी गंदगी निकल के आ गई है। तो अगर ये tips अच्छी लगी तो चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट टिप में देखेंगे कि घर में जैसे आप कुछ भी बनाते हो तो क्या करते हो, कलछी पलटे को आप ऐसे डायरेक्टली गैस पर रख देते हो, जिससे क्या होता है कि गैस बहुत गंदा होता है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है कि डायरेक्टली गैस पे ना रख के इसके लिए कोई कटोरी ले लीजिए, ऐसे छोटी वाली प्लेट ले लीजिए, उस पर आप ले जाके रखेंगे जिससे आपका गैस भी गंदा नहीं होगा और आपका काम भी आसान हो जाएगा। तो tips अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें। तो ऐसे क्या होता है, विंटर का सीज़न चला गया है, तो ऐसे में पुराने जो कपड़े होते हैं, शॉल स्वेटर होते हैं, इसी तरीके से आप फोल्ड करके एक कुशन कवर बहुत बढ़िया बना सकते हैं, कुशन का कुशन बना सकते हैं। आप कहीं भी इसको सजा सकते हैं रख के। तो बस इसी तरीके से कोई अच्छे कपड़े ले लीजिए ऊपर से, जो दिखने में थोड़े अच्छे दिखें, और उस पर इनको ऐसे मोड़ के रख लेना। बस बीच से थोड़ा सा कपड़ा निकालिए और सारे साइड से कपड़े पकड़ के इनको क्या करना है, अच्छे से सिक्योर कर लेना है। अभी देखिए इसका लुक्स इतना प्यारा लगेगा। इसी तरीके से आप घर में पुराने जितने भी कपड़े हों, विंटर वाले कपड़े हों, जिनको आपको रखने की जगह नहीं हो, तो इसी तरीके से आप पूरा सीज़न यूज़ भी करेंगे, दिखने में भी अच्छा लगेगा और रखने के लिए इसको कोई ज़्यादा जगह भी नहीं चाहिए। आप सबके सामने भी रख सकते हैं, देखने में बुरा भी नहीं लगता। बस एक रबड़ बैंड से इसको सिक्योर कर लीजिए अच्छे से। उसके बाद इसको अंदर की तरफ पलट के इधर से पकड़ के फिर से एक रबर बैंड से अच्छे से सिक्योर कर देंगे। जब ये सिक्योर हो जाएगा उसके बाद देखिए इसका लुक कितना प्यारा लगेगा। इसी तरीके से आपके घर में जितने भी विंटर वाले कपड़े हों, इसी तरीके से आप बना के इसको किसी भी सोफे पर रख सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। ये देखने में बहुत प्यारा लगता है। तो कैसा लगा ये tips एंड triks? चैनल को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये अगर ये आपकी लाइफ में थोड़ा भी अच्छा इम्पैक्ट लाते हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends, thanks for watching. Like comment करना ना भूलें। Thank you friends.